बाज़पा को हर्याना के लोग पूरी तरहां नकार चुके हैं इसलिए बाज़पा अब दंगों का शड़यंत्र रच कर समाच को बाटने का काम कर रही है बीजेपी खुदी दंगे करवाती है और खुदी दूसरी पार्टी के नेताओं पर जूटी एफायार कराती है जावेद एहमद के खिलाफ जूटी एफायार दर्ज की गई है जिस समय ये घटना हुई उस समय जावेद एहमद उस थाने के सौ से जादा किलोमीटर दूर मौजूद थे मोबाइल लोकेशन और वीडियो फोटेज उपलब्द है ये सभी सबूत पुलिस को दे दिया गया है हमें जाच से कोई परहेज नहीं है पुलिस अपनी जाच पूरी करे लेकिन जाच हो तो इस बात की भी हो कि दंगे के समय नू से सैकडो पुलिस करमी बहार क्यों भेजे गए पुलिस अदिक्षक छुट्टी पर क्यों भेजे गए CID ने दस दिन पहले दंगों की इंफॉर्मेशन मुखे मंत्री को दी थी ग्रह मंत्री ने कहा कि CID ने उन्हें और पुलिस को जानकारी नहीं दी आखिर मुखे मंत्री जानकारी को छुपा कर क्यों बैठे थे क्या मुखे मंत्री का इस दंगे को करवाने में हाथ है इसकी भीजाथ होनी चाहिए भारतिये जंता पार्टी को हर्याना के लोग सिरे से खारिज कर रहे हैं नकार रहे हैं नफरत करने लगें भारतिये जंता पार्टी से इसलिए भारतिये जंता पार्टी अब दंगों का शड्यंत्र रच के समाज को बाटना चाहती है नफरत फैलाना च चाहती है पूरा देश जानता है कि आज के दिन में कौन सी पार्टी है जो दंगे कराती है कौन सी पार्टी है जो देश को आग में जोकती है कौन सी पार्टी है जो लोगों को आपस में लड़ाती है ये लोग खुदी पहले माहौल खराब करते हैं खुदी दंगे फैलाते है उसके बाद खुदी जूटी F.I.R. दर्ज करते हैं दूसरी पार्टी के नेताओं के खिलाफ जावेद एहमद हमारी पार्टी के एक नेता है उनके खिलाफ जूटी F.I.R. दर्ज की गई है नू के मामले में उस समय जब ये घटना हुई जिसका F.I.R. में जिक्र है वो हमारे लीडर जावेद एहमद वहां से 100-500 किलोमेटर दूर किसी जगह पर थे उसके उनके पास सबूत भी हैं उसके उनके पास रास्ते के विडियोज भी हैं उसके उनके पास मोबाईल लोकेशन भी है सारे प्रूफ सारे लोगों की गवाही पुलिस के सामने रख दी गई है हम किसी भी तरीके की जाच से हमें कोई परेज नहीं जावेद एहमद के खिलाब जो जाच करनीयों पुलिस को करे जो जाच सरकार को करनीय करे किसी ने किसी निशकर्ष पर पहुँचे लेकिन जब जाच कर रही है सरकार तो फिर इस बात की भी जाच होनी चाहिए कि जिस दिन ये दंगे हुए उस दिन 100 से ज्यादा नू जिले के पुलिस कर्मियों को मुख्यमंत्री जी ने वी आई पी ड्यूटी पर दूसरे जिले में क्यों बुला लिया था जिस दिन ये जिस वक्त ये दंगे हुए उस वक्त पुलिस अधिक्षक की छुट्टी मुख्यमंत्री जी ने क्यों मंजूर की पुलिस अधिक्षक जैसे सीनिय अधिकारी को उस वक्त वहां होना चीए था उनकी चुट्टी कैंसल करनी पड़े चाए उस वक्त में उनको चुट्टी क्यों दी गई और जिस वक्त में ये दंगे हुए उससे दस दिन पहले CID कह रही है कि हमने इसकी जानकारी दे दी थी CID CM को रिपोर्ट करती है आज हर्य के एक होम गार्ड जिनकी कच्ची ड्यूटी है उनको फत्याबाद से नू जिले में मरने के लिए क्यों भेजा गया बिना पुलिस ट्रेनिंग के इन सारी बातों की भी जाच होनी चाहिए और इसमें किसका सीधा हाथ है क्या मुख्यमंत्री खुद इस दंगे को करवाने मे शामिल है क्या भारके जंता पार्टी के नेता इस दंगे को भढ़काने में शामिल है इसकी भी सीधे तोर पे जाच होनी चाहिए अगर जाच हो रही है